और किसे तरह आपको यह बाला एंगल बताने के अपर और देख यह तो किस तरह आपको यह बाला एंगल बताने के के लिए हम first of all I join CO को join CO कर देंगे तब क्या हो OA is equal to OCO है दोनों जो है radius radius of दोनों equal हो गए अब जाए तो इनके adjacent के equal होंगे क्योंकि हम equal side के adjacent angle ये angle भी 30 degree so angle OCA degree आप लिख देंगे यहाँ पर देखिए कि angle OCP 90 degree का होगा क्यों जो होता है वो tangent at point of contact पे at तो point of contact को में PO point of contact अंदर क्या क्या आ रहा है एक तो एक angle आ रहा है PCA जो है यहाँ पर लिख देता हूँ this is PA यह दोनों already आपने 30 degree कर लिया है तो angle 90 में से आप 30 को मुच्ची आएगा आप लिख दी जो है वो कितना है क्या है झाल झाल झाल